टूट गया इंडी गठबंधन। आप मेरे पीछे देख रहे हैं, राहुल गांधी सदमे में हैं और बाकी इंडी गठबंधन के नेता राहुल गांधी को लाल आंखें दिखा रहे हैं। जी हां, जो हम शुरुआती दौर से बता रहे थे, आखिरकार वो सच हो गया है। बस औपचारिक ऐलान बाकी है। इंडी गठबंधन टुकड़ों टुकड़ों में बढ़ चुका है। इस वक्त 15 राज्यों में उपचुनाव होने वाले हैं और दो बड़े राज्यों में विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं। इन राज्यों में इंडी गठबंधन के नेता और इंडी गठबंधन के लोग आपस में ही नूरा कुश्ती कर रहे हैं और एक तरीके से इंडी गठबंधन में फूट पड़ चुका है। इंडी गठबंधन तो बना था bjp के खिलाफ, लेकिन इस वक्त इंडी गठबंधन के नेता आपस में ही लड़ाई लड़ रहे हैं। अंदर की खबर जानेंगे आज मेरे साथ खास बातचीत के लिए हमारे प्रधान संपादक सुनील राउत जी हैं। सर, इंडी गठबंधन में टूट पड़ चुका है, 15 राज्यों में उपचुनाव है और दो राज्यों में विधानसभा चुनाव। सभी राज्यों में इंडी गठबंधन वाले नूरा कुश्ती कर रहे हैं।
जी बिल्कुल नीतीश, मैं राज्य दर राज्य और पार्टी दर पार्टी समझाऊंगा दर्शकों को कि कैसे किस राज्य में इंडी गठबंधन के उम्मीदवार या इंडी गठबंधन के दल एक दूसरे के खिलाफ ही कुश्ती लड़ रहे हैं। बना तो था यह गठबंधन भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ लड़ने के लिए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी से लड़ाई तो दूर, अपने ही लोगों से राहुल गांधी लड़ाई नहीं निपट पा रहे हैं। महाराष्ट्र से लेकर पश्चिम बंगाल और पश्चिम बंगाल से लेकर आप झारखंड और बाकी राज्यों में, उत्तर प्रदेश, हर राज्य में इंडी गठबंधन और कांग्रेस के बीच की लड़ाई, और सबकी लड़ाई किससे है? कांग्रेस से। केंद्र में है राहुल गांधी और कांग्रेस। हर इंडी गठबंधन का नेता राहुल गांधी को पटकनी देने में लगा हुआ है। राज्य दर राज्य समझाऊंगा, लेकिन पहले याद करिए जम्मू कश्मीर को और जम्मू कश्मीर के शपथ ग्रहण को। जम्मू कश्मीर में जब फारूक अब्दुल्ला 42 सीटें जीतकर सबसे बड़ा दल बना और कांग्रेस 6 सीटें जीतकर उसके साथ में आई, तो राहुल गांधी ने कहा कि ये इंडी गठबंधन की जीत है। पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी के खिलाफ लड़ेंगे और वहां जीत जाएंगे, कहेंगे इंडी गठबंधन जीत गया। तो वैसे ही बताया गया कि इंडी गठबंधन की जीत है, लेकिन सरकार बनी तो क्या हुआ? कांग्रेस बाहर से समर्थन दे रही है, कह रहे कि नहीं जी हम सरकार में शामिल रहेंगे, मंत्री नहीं बन रहे, बना, बना ही नहीं रहे, बन क्या नहीं रहे, आप आपको बना नहीं रहे। ये हालत है इंडी गठबंधन की। उस शपथ ग्रहण की तस्वीर अगर हम देखेंगे तो 6 नेता पहुंचे हुए थे, 28 दलों वाला इंडी गठबंधन, 6 नेता वहां पहुंचे हुए हैं। तो वो जो राजनीतिक विश्लेषक है या कुछ लोग हैं, इसको फ्यूज झालर, बल्बों की झालर कहते हैं। तो फ्यूज बल्बों की झालर से 6 बल्ब पहुंचे हुए थे, बाकी बल्ब पहुंचे ही नहीं। तो इस तरह के तंज कसे जाते हैं, राजनीतिक तंज, उसके मायने में बता रहा हूं। लेकिन उसी के बरक्स हमने हरियाणा में एक दूसरा शपथ ग्रहण देखा, सारा का सारा nda alliance जो है वहां पहुंचा हुआ है। ऐसा नहीं है कि nda के बीच में भी धमा चौकड़ी नहीं मची है।
लेकिन संजय निषाद, ओम प्रकाश राजभर, इनकी चर्चा हो रही थी।
हाँ, लेकिन लेकिन कैसे चुपचाप बिठा दिया गया, ये नेतृत्व की कुशल क्षमता है।
जी।
लेकिन आप जो है आप संभाल ही नहीं पा रहे हैं। आप रणनीति के तौर पर कैसे फेल हो रहे हैं, ये मैं थोड़ा दर्शकों को समझाने की कोशिश करता हूं। हमको थोड़ा सा मैप पर आना पड़ेगा और थोड़ा सा हम बोर्ड पर आते हैं। देखिए, अभी सबसे पहला जो है वो दो राज्यों में चुनाव है। दो राज्य जिन राज्यों में चुनाव है, पहला है आपका महाराष्ट्र, जहां पर एमवीए इंडी गठबंधन तो नहीं है, लेकिन इसको इन्होंने नाम दिया महाविकास अघाड़ी, जिसमें तीन बड़े दल हैं। लेकिन यह एमवीए आपस में कैसे नूरा कुश्ती कर रहा है, कैसे एक दूसरे के खिलाफ उम्मीदवार उतरने को, एक दूसरे को ही हराने में लगे हुए, ये मैं समझाऊंगा। दूसरा है झारखंड। झारखंड में मुख्य तौर पर कांग्रेस और जेएमएम का गठबंधन है, लेकिन इसमें इस बार इन्होंने कहा कि आरजेडी को भी हम रखेंगे, आ, आपकी कम्युनिस्ट पार्टीज जो है सीपीआई, सीपीआईएम, इनको भी हम रखेंगे। लेकिन ये गठबंधन भी कैसे आपस में ही नूरा कुश्ती करते दिख रहा है इन दो राज्यों में, ये हम बताएंगे। अब इसके अलावा दो राज्यों में तो चुनाव है, लेकिन 15 राज्य है जिन 15 राज्य की लगभग लगभग 48 सीटें हैं जिन पर उपचुनाव हो रहा है। इन 48 सीटों पर कैसे घमासान मचा हुआ है और कैसे एक दूसरे के खिलाफ जो है ये जो 48 सीटों पर इंडी गठबंधन ही आपस में लड़ रहा है, ये मैं समझाने की कोशिश करूंगा। राज्यदार राज्य हम आते हैं। सबसे पहले हम महाराष्ट्र चुनाव की बात करते हैं। महाराष्ट्र चुनाव में एमवीए चुनाव लड़ रही है, महाविकास अघाड़ी। लेकिन इस महाविकास अघाड़ी में तीन किरदार है, शरद पवार, उद्धव ठाकरे और कांग्रेस पार्टी, जिसमें कांग्रेस का नेतृत्व वहां नाना पटोले कर रहे हैं।
नाना पटोले
लेकिन शरद पवार की कोई खबर नहीं है, चुप्पे से एकदम वो गोटियां सेट कर रहे हैं, तमाशा देख रहे हैं। शरद पवार किंग मेकर की भूमिका में इस वक्त है। लड़ाई दोनों के बीच चल रही है, कांग्रेस और उद्धव गुट।
उद्धव गुट,
आज कल की खबर है, आज नामांकन का आखिरी दिन है, लेकिन कल खेला यह हो गया, संजय राउत ने धमकी दे दी, इसको खुली धमकी आप कह सकते हैं।
आखिरी दिन जी।
संजय राउत का मैं बयान कोट इनकोट करता हूं। एक सीट है सोलापुर दक्षिण, सोलापुर दक्षिण की ये सीट है, इस सीट से शिवसेना यूबीटी अपना उम्मीदवार उतार चुकी है, लेकिन बदमाशी देखिए, कांग्रेस पार्टी ने जो आखिरी सूची निकाली उसमें यहां से उम्मीदवार घोषित कर दिया। मतलब इसको क्या कहेंगे आप? ये जानबूझकर उकसाया जा रहा है या जानबूझकर गठबंधन तोड़ा जा रहा है या जानबूझकर उद्धव ठाकरे को बताया जा रहा है कि कीप क्वाइट, चुपचाप नीचे बैठिए। ऐसे ही हो सकता है ना। जब भाई एक पार्टी आपका तय हो चुका है सीटों का बंटवारा, एक पार्टी की लिस्ट आ चुकी है, उसमें सोलापुर दक्षिण विधानसभा से अमर पाटिल को उम्मीदवार बना चुके हैं। अमर पाटिल ये यूबीटी के उम्मीदवार हैं यहां से।
उद्धव या अमर पाटिल को उम्मीदवार बनाया जा चुका है, लेकिन अंतिम सूची जो आती है कांग्रेस की, उसमें आपके जो दिलीप माने साहब हैं, दिलीप माने साहब, इनको उम्मीदवार घोषित कर दिया जाता है इसी सीट से, कांग्रेस से, सोलापुर दक्षिण। अब उद्धव संजय राउत का पारा हाई हो गया। उन्होंने संजय राउत ने कहा कि हो सकता है कि कांग्रेस की ओर से टाइपिंग मिस्टेक हो गई हो।
हाँ।
ये संजय राउत का बयान है। उन्होंने कहा कि हम इसको टाइपिंग मिस्टेक मानते हैं कि टाइपिंग मिस्टेक हो गया होगा तो इस टाइपिंग एरर को दुरुस्त कर ले, नहीं तो शिवसेना की ओर से बहुत ज्यादा टाइपिंग मिस्टेक हो जाएगा।
अच्छा।
हाँ, उन्होंने कहा कि शिवसेना के ओर से, हमारे ओर से भी टाइपिंग मिस्टेक हो सकता है, फिर फिर टाइपिंग मिस्टेक हो जाएगा तो समस्याएं पैदा हो जाएगी, एमवीए के लिए समस्याएं पैदा हो जाएगी। ये संजय राउत का बयान है। चुनाव लड़ना है भारतीय जनता पार्टी से, महायुति से, लेकिन संजय राउत कह रहे कि एमवीए के लिए समस्याएं पैदा हो जाएंगी। तो ये सिनेरियो है एक दल इंडी गठबंधन का। मैं दर्शकों को यह समझा रहा हूं कि टूट कैसे गया इंडी गठबंधन। आप कहेंगे कि हवा हवाई बातें कर रहे हैं, हवा हवाई नहीं, तथ्य और तर्कों के साथ हम बताएंगे कि इंडी गठबंधन टूट कैसे गया है। बस औपचारिक मुहर लगनी बाकी है। पहला दल महाराष्ट्र, शिवसेना और कांग्रेस के बीच किस तरह की तनातनी चल रही है, छिपाने की जरूरत नहीं। अंदर खाने यह खबर है कि चुनाव के बाद शिवसेना यूबीटी कांग्रेस के साथ नहीं रहेंगे, इसका या तो विलय हो जाएगा शिंदे के गुट में या भारतीय जनता पार्टी के साथ ये आकर मिल जाएंगे। यह अंदर खाने की खबर है वहां की। और इसीलिए क्योंकि जिस तरह से यूबीटी को कांग्रेस पार्टी की ओर से राहुल गांधी की ओर से डिमोट किया जा रहा है, डिमोरलाइज किया जा रहा है और उनका अपमान किया जा रहा है, ये उद्धव ठाकरे से सहन नहीं हो रहा है। उन्होंने बहुत गोटियां बिछाने की कोशिश की लेकिन उनका मामला सेट नहीं हुआ। अब अगले खिलाड़ी पर आते हैं। एक और अहम गठबंधन का साथी है आरजेडी, लालू प्रसाद। यहां चुनाव भी होने हैं, बिहार में चुनाव होने हैं और नहीं चुनाव भी होने हैं 25 में।
उपचुनाव पच्चीस में
तो ये आरजेडी जो है झारखंड राज्य पे आते हैं। झारखंड में मेन तौर पर कांग्रेस और bjp चुनाव लड़ रहे, कांग्रेस और जेएमएम का गठबंधन है जैसे मैंने आपको बताया, लेकिन आरजेडी और सीपीआईएम को भी कुछ वहां पर उनका जनाधार है।
जी।
पिछले बार के अगर हम चुनाव देखें तो सीपीआईएम तो पहले ही धमकी दे चुकी है और उन्होंने अपने उम्मीदवार भी उतार दिए।
उन्होंने कह दिया कि इंडी गठबंधन का हिस्सा नहीं है, ऐसा बयान दिया।
हाँ, उन्होंने कहा कि हम इनके साथ नहीं है जी, हम अकेले चुनाव लड़ेंगे। तो ये पहले ही अलग हो गए, इन्होंने ऐलान कर दिया। और सीपीआईएम सिर्फ झारखंड में अलग नहीं हुई है। जिस पश्चिम बंगाल में लोकसभा का चुनाव ममता बनर्जी ने तो साथ नहीं लड़ा था, लेकिन लोकसभा के चुनाव में सीपी जो वाम दल थे वो वाम दल सारे लेफ्ट दल जो थे कांग्रेस के साथ थे और मिलकर चुनाव लड़ा था। लेकिन अभी पश्चिम बंगाल की जिन छह सीटों पर उपचुनाव हो रहा है, उन छह की छह सीटों पर वाम दलों ने कहा कि हम कांग्रेस के साथ हमारी बातचीत नहीं बनी है और हमने सारे उम्मीदवार उन्होंने घोषित कर दिए और इसका ठीकरा उन्होंने कांग्रेस पर फोड़ा। उन्होंने कहा कांग्रेस के पास समय ही नहीं है भाई बातचीत करने के लिए, कांग्रेस बहुत बड़ी पार्टी है, बिजी पार्टी है, ये उनके नेताओं के बयान है जो मैं अपने शब्दों में बता रहा हूं। बोले इनके पास समय वमय नहीं है, बोले समय निकल गया, हम तैयारी करेंगे कि इनके टिकट बंटवारे की बातचीत का इंतजार करते रहेंगे।
और बिहार कांग्रेस प्रदेश से अनबन भी रहता है तेजस्वी यादव।
बिल्कुल। तो अब ये पार्टी तो बाहर निकल गई, अब आरजेडी पे आते हैं। आरजेडी ने भी धमकी दी कि भैया 24 घंटे का अल्टीमेटम है, नहीं देंगे टिकट, मनोज झा का बयान था, तो हम मैदान में खिलाड़ी उतार देंगे। जैसे तैसे बात बनी, कुछ टिकटों पर दिया गया, लेकिन फिर बदमाशी देखी अभी, इसको बदमाशी आप कहेंगे या कांग्रेस आला कमान एक फैसला करता है, कांग्रेस नेतृत्व जो लोकल है उनके बीच या तो सामंजस्य नहीं है या बदमाशी इसको आप कह सकते हैं। क्या किया गया, आरजेडी ने अपना एक उम्मीदवार उतारा था, हुसैनाबाद एक सीट है, कौन सी सीट? झारखंड में हुसैनाबाद एक सीट पड़ती है, यहां से एक उम्मीदवार उतारा गया और यहां पर जो उम्मीदवार था उसको कांग्रेस, यहां पर आरजेडी का उम्मीदवार है, लेकिन कांग्रेस ने क्या किया, मोहम्मद तौसीफ एक निर्दलीय उम्मीदवार, कांग्रेस ने कहा कि ठीक है जी ये आरजेडी की सीट है, और लेकिन मोहम्मद तौसीफ वहां पर निर्दलीय चुनाव लड़ रहे थे, ऐन वक्त में उसको बी फॉर्म दे दिया, अपना सिंबल दे दिया। ये मोहम्मद तौसीफ कांग्रेस के ही पुराने कार्यकर्ता थे, कांग्रेस से नाराज होकर कांग्रेस छोड़ दिया था इन्होंने, इनको वहां टिकट दे दिया, सिंबल दे दिया। अब आरजेडी वाले तमतमा गए, बौखला गए कि बोले यार क्या मजाक बना रखा है आपने, आप पहले ही बता दीजिए ये गठबंधन आपको नहीं करना है, आप ये पीठ में छुरा क्यों घोप रहे हैं। तो ये वाला एक मामला हो गया। अब दूसरा जो है, इसके अलावा जो माले की परंपरागत जो सीट है राजधनवार जो है, वहां पर जेएमएम ने अपना उम्मीदवार उतार दिया था, इसलिए वो जो लेफ्ट के दल है वो नाराज हो गए। इसके अलावा जो आरजेडी और कांग्रेस ने एक समझौता किया था कि भैया छतरपुर और विश्रामपुर, मतलब इन सीटों पर यह आरजेडी के खाते में दी गई थी, छतरपुर, विश्रामपुर, देवघर और बाकी पांच सीटें, कहा था कि पांच सीटें जो है हम आरजेडी को देंगे, आरजेडी आप चुनाव लड़िए। लेकिन जैसे जैसे नामांकन की तिथि आई, देवघर को छोड़कर सारी सीटों पर कांग्रेस ने अपने प्रत्याशी उतार दिए, विश्रामपुर में, छतरपुर में, सब जगह। अब आरजेडी वाले तमतमा गए हैं, वो कह रहे कि ठीक है जी अब आपको यही खेला करना है। जैसे अब तीसरे कैंडिडेट पे आऊंगा मैं धीरे धीरे, थोड़ा संक्षिप्त में, बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। तो आरजेडी भी आउट हो गया, बिहार में मुश्किल ही चुनाव लड़ेंगे। अब एक और बड़ा दल है इनके साथ, समाजवादी पार्टी। समाजवादी पार्टी ने यूपी में अखिलेश के साथ क्या किया और महाराष्ट्र में अखिलेश के साथ सब क्या किया, ये किसी से छिपा नहीं है। सपा को ऐसे आउट किया गया अंतिम बॉल तक, कहा जी 18 सीटें छोड़ेंगे, कुछ दे देंगे, कुछ दे देंगे, कुछ दे देंगे, एक सीट अखिलेश यादव को नहीं दी है। तो अखिलेश यादव ने जो है वो पांच सीटों पर अपना पहले ही ऐलान कर दिया जो मुस्लिम बहुल सीटें हैं। अब ये जो गठबंधन में जो खिचड़ी मची हुई है, इसका असर क्या होगा ये भी मैं समझाऊंगा कि कैसे महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी की हार जो है ये तय है और कैसे ये जो उहापोह है, जो टिकट और ये जो सब चल रहा है, इंडी गठबंधन ही इंडी गठबंधन कांग्रेस को हराएगा, ये मैं समझाऊंगा आगे।
तो क्या सर मेरा सवाल है कि क्या हरियाणा में जिस तरीके से कांग्रेस पार्टी हारी वहां पर, क्या इसी का परिणाम है कि इंडी गठबंधन में फूट पड़ रहा है? क्या इसी का परिणाम है कि इंडी गठबंधन के बाकी साथी प्रेशर पॉलिटिक्स कर रहे हैं कांग्रेस के ऊपर?
नहीं, इसका उत्तर जो है मैं नीतीश आपको दूंगा थोड़ी देर बाद, थोड़े से हमें ये समझा दे कि इसका एक बड़ा वजह ये है, शॉर्ट में मैं थोड़ा सा बता दूं आपको कि क्षेत्रीय दलों को यह समझ में आ गया है कि कांग्रेस की जमीन खो चुकी है राज्यों में, अगर उसको जमीन वापस पानी है अपनी, इस पर एक वीडियो भी हमने पिछली बार किया था और मैंने कारण आपको बताया था। आरजेडी अगर बिहार में कांग्रेस को साथ लेती है जहां उसकी जमीन नहीं है कांग्रेस की, तो ये कांग्रेस की जमीन मजबूत होगी, किसकी जमीन खाकर मजबूत होगी?
तब फिर एक मंच पर आकर क्यों बोलते हैं कि हमको सिर्फ और सिर्फ मोदी को सत्ता से हटाना है?
मैं इसीलिए कह रहा हूं कंफ्यूजन, इंडी गठबंधन के साथी भी कंफ्यूजन में।
हाँ।
क्या होता है जब डर आपके सामने होता है ना, जब आपको डर लगा होता है तो डर में आदमी ऐसी बिना विचार किए फैसले लेता है, लेकिन जब उस पर वो विचार करता है, डर सामने से हट जाता है, तो जब बैठकर विचार करता है, चिंतन करता है उन फैसलों पर, तो उसको लगता है कि यार ये फैसला गलत था, हम पानी में कूद तो गए सांप के डर से, लेकिन पानी में डूबने का भी डर है, तो बोले डूब ही गए, वो तो जैसे तैसे कोई ना आ गया तो कोई बच गए भैया, नहीं तो पानी में तो कूद गए डूब गए।
हाँ।
सांप बाहर रहता तो कम से कम लाठी वाठी से भगा के बच तो जाते, तो सांप के डर से आप पानी में कूद गए, पानी में डूब के मर गए। तो ये वाली स्थिति आप फैसला नहीं ले पाते। अब समाजवादी पार्टी ने क्या किया, समाजवादी पार्टी पर मैं आ रहा था, ये भी कैसे आउट हो गए, कांग्रेस के साथ जो खेला किया इन्होंने, एक उम्मीदवार सीट नहीं दिया सपा में।
यूपी में
मध्य प्रदेश में भी शिवराज सिंह चौहान की जो सीट है जहां उपचुनाव हो रहा है बुधनी, उस सीट पर राजकुमार शर्मा को वहां पर कांग्रेस ने अपना उम्मीदवार बनाया है और बड़ा टफ फाइट है, राजकुमार पटेल माफ करिएगा, और राजकुमार पटेल लगातार वहां के विधायक रहे हैं और राजकुमार पटेल जिताऊ कैंडिडेट है कांग्रेस की ओर से, बड़ा टफ फाइट है।
बुधनी,
इसलिए आप देखा होगा शिवराज का बेटा भी वहां लगा और बयान दे रहा है कि अगर, अगर हार गए इस बार तो फिर ट्वीट नहीं लग पाएगी, और कांग्रेस ने पूरी ताकत लगा दी है कि इस सीट पर वही जो शिवराज सिंह चौहान की सीट है उनसे ले ली जाए। रमाकांत भार्गव को भारतीय जनता पार्टी की ओर से उम्मीदवार बताया बनाया गया, लेकिन इस सीट पर अखिलेश ने खेल कर दिया है। इस सीट पर अखिलेश ने कांग्रेस पार्टी से जो नाराज कैंडिडेट था, जो कांग्रेस से टिकट चाह रहा था, अर्जुन आर्य, उसको मैदान में उतार दिया समाजवादी पार्टी के सिंबल पर।
हाँ।
किसका नुकसान होगा?
इंडी गठबंधन का होगा
इंडी गठबंधन का नुकसान होगा। जीतेगा कौन? bjp. तो कौन किसके साथ है, बड़ा कंफ्यूजिंग मामला है। तो ये अब सपा भी आउट हो गई। उत्तर प्रदेश में दो लड़कों की जोड़ी, ये तो बहुत प्रयोग हुए, दो लड़कों की जोड़ी, बुआ बबुआ सब करके देख चुके हैं, लेकिन सफलता नहीं मिली। फिर पिछले चुनाव में साथ आए, अब उसका एनालिसिस किया गया तो कहा गया कांग्रेस का वोट तो सपा को मिला ही नहीं, सपा का वोट कांग्रेस को गया, राहुल की जमीन मजबूत हो रही है यूपी में, बाहर करो, इसलिए अखिलेश यादव बाहर करने में लग गए। तो ये सब खेल हो रहा है। अब मैं अगले पार्टी पे आता हूं, एक बड़ी और पार्टी है आम आदमी पार्टी।
जी।
आम आदमी पार्टी हरियाणा में आपने इंटरटेन नहीं किया आम आदमी पार्टी को, अब आम आदमी पार्टी आंखें दिखाने लग गई राहुल गांधी को। संजय सिंह के बयान आ गए, उन्होंने कहा कि चार बार हमने फोन किया भैया, तब तक तो फोन उठाया, पांचवी बार से फोन उठाना बंद कर दिया हमारा। ये संजय सिंह का बयान है, बोले पांचवी बार से फोन उठाना बंद कर दिया। काहे का इंडी गठबंधन भैया, जब फोन ही नहीं उठा रहे आप सहयोगियों के। अब यह है कि कांग्रेस को अब समझ में आ गया कि आप वाले दिल्ली के चुनाव में हमको घास डालने वाले नहीं है। तो कल कांग्रेस पार्टी ने यहां पर एक अभियान शुरू किया है, दिल्ली न्याय यात्रा, ठीक है। और उसमें कल जो यादव साहब है, कांग्रेस पार्टी के नेता दिल्ली के, देवेंद्र यादव और पवन खेड़ा, दोनों ने मुखरता से अरविंद केजरीवाल की पूरी पैंट उतार दी। उन्होंने कहा कि मूर्ख बना रहा है जी ये दिल्ली की जनता को, ये उनके शब्द है। बोले कि बेवकूफ बना रहा है केजरीवाल, बोले बिजली मुफ्त के नाम पर आपको मूर्ख बनाया जा रहा है। बोले शीला दीक्षित की सरकार में पांच रुपए यूनिट बिजली थी, भाई साहब ने कर दिए दस रुपए यूनिट, तो बोले आपको मुफ्त दे रहा है कि चूना लगा रहा है। ये उनके लफ्ज है, मेरे अल्फाज नहीं है। ये कह रहा मूर्ख बना रहा है दिल्ली की जनता और अब हम घर घर जाकर समझाएंगे कि केजरीवाल आपको मूर्ख बना रहा है। ये कांग्रेस पार्टी कह रही है। तो ये इंडी गठबंधन बचा कहां से, टूटा या नहीं टूटा? मैं जनता दर्शकों से पूछते हैं कि कमेंट बॉक्स में बताएं कि भैया ये जो हम तथ्य दे रहे हैं इसके बाद इंडी गठबंधन बचा है या टूट गया। अब इसके बाद आते हैं एक और पार्टी आपकी राजस्थान। अब राज्य दर राज्य हम चल रहे हैं, मैं थोड़ा सा इसमें नया ले लेते हैं। राजस्थान में भी उपचुनाव हो रहे हैं और जैसे 15 राज्य बता जिनमें उपचुनाव हो रहा है, राजस्थान में भी उपचुनाव हो रहे हैं और राजस्थान में 7 सीटों पर उपचुनाव है, बड़ी अहम सीटें हैं और राजस्थान से कांग्रेस को बड़ी उम्मीदें थी। इस राजस्थान में पिछले लोकसभा चुनाव की हम बात करें तो बाप जो पार्टी है, भारतीय आदिवासी पार्टी, राजकुमार राउत की पार्टी जो सांसद भी है, और हनुमान बेनीवाल की पार्टी आरएलएसपी, ये बेनीवाल की पार्टी है, इन लोगों के बीच में समझौता था। ये इंडी गठबंधन के अलाय पार्टनर है, ठीक है। अब इन लोगों के साथ टिकट बंटवारे पर बातचीत चली कि ये जो 7 सीटें इसमें हम भाई मिलके लड़ेंगे, कुछ सीटों पर हम ये करेंगे, लेकिन अंत में आते आते बाप ने अपने कांग्रेस के खिलाफ 2 उम्मीदवार उतार दिए और आरएलएसपी हनुमान बेनीवाल ने जो खींवसर सीट है जहां इसका इनका बहुत अच्छा वर्चस्व है आरएलएसपी का और हनुमान बेनीवाल का, अपनी पत्नी को इन्होंने मैदान में उतार दिया है, चुनावी मैदान में कांग्रेस उम्मीदवार के खिलाफ। तो राजस्थान में भी इंडी गठबंधन गया। तो जो 28 दल थे, 28 दलों में से मुश्किल से मुझे लगता है कि 10 दल तो मैं बता चुका हूं। जम्मू कश्मीर में फारूक अब्दुल्ला साहब साथ नहीं रहे, वामपंथी दल साथ में नहीं है आपके, आम आदमी पार्टी आपके साथ नहीं है, ममता बनर्जी आपके साथ नहीं है, समाजवादी पार्टी आपके साथ नहीं है, आपके साथ है कौन? सिर्फ हाथ उठाने से इंडी गठबंधन नहीं हो जाता है। तो इंडी गठबंधन टूट चुका है, इसलिए हम कह रहे हैं और इसलिए दर्शकों को समझा रहे हैं। अब इसका फायदा क्या होगा, मतलब इसका नुकसान क्या होगा कांग्रेस पार्टी को, ये मैं आपको बता दूं कि जैसे महाराष्ट्र जो है वो कैसे हार की नींव जो है लिख दी है। महाराष्ट्र में सारी की सारी लड़ाई जो है वो मुस्लिम सीटों के लिए, जो मुस्लिम बहुल सीटें हैं। लगभग लगभग महाराष्ट्र की अगर हम बात करें तो मैं थोड़ा सा गणित समझा दूं महाराष्ट्र का। तो महाराष्ट्र में जो मुस्लिम आबादी है, जिनको जीत में निर्णायक है, सारी लड़ाई, आपको क्या मुंबई की सीटें क्यों कांग्रेस मांग रही है? क्योंकि मुंबई की ज्यादातर सीटें जो है मुस्लिम बहुल सीटें हैं और वहां जीत सुनिश्चित आपकी है। मालेगांव की सीट हो गई, मानगांव खुर्द की सीटें हो गई, जिस जो सीटें समाजवादी पार्टी मांग रही है, अखिलेश को सीटें क्यों नहीं दी? क्योंकि सारी सीटें मुस्लिम बहुल सीटें हैं और अगर इंडी गठबंधन के तहत लड़ जाते हैं तो पांचों सीटें अखिलेश का जीतना तय है। तो कांग्रेस चाहती है कि हम जीतने वाली सीटें उनको क्यों दें, हम उस पर लड़े, हम कह रहे दूसरी सीटें देंगे आपको जो हारने वाली है। वो सारी लड़ाई मुस्लिम बहुल सीटों की है नीतीश महाराष्ट्र में। तो ये जो है लगभग 40 सीटें हैं जहां पर मुसलमानों का अच्छा खासा प्रतिनिधित्व मतलब प्रभाव है, जिसको हम कह सकते हैं। और डेढ़ करोड़ की आबादी है महाराष्ट्र में। मुस्लिम आबादी की अगर हम बात करें तो डेढ़ करोड़ की आबादी है और 30% जो है वो मतदाता है। पूरे महाराष्ट्र की अगर मैं बात करूं तो 30% के आसपास, और ये बड़ा आंकड़ा हो जाता है मुस्लिम समुदाय के लिए। डेढ़ करोड़ की आबादी है पूरे महाराष्ट्र में और 40 सीटों पर इनका प्रभाव है। इसी के लिए सारी लड़ाई मची हुई है। अब आप देखेंगे कि पिछले चुनाव की अगर हम बात करें तो 10 मुस्लिम जो एमएलए थे वो चुनकर आए हुए हैं। अब एक किन किन पार्टी से चुन के आए, ये
उन्नीस।
2019 का मैं आंकड़ा बता रहा हूं, 20 में, वैसे 19 20 20 में सरकार बनी थी। अगर मैं बताऊं तो कांग्रेस पार्टी से तीन एमएलए चुन के आए थे, ncp से आपके दो एमएलए चुन के आए थे, एआईएमआईएम जो असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी है इससे दो एमएलए चुन के आए थे, शिवसेना का एक और आपका माफ करिए एआईएमआईएम के भी एक विधायक चुनकर आए थे यहाँ पे आपके एमआईएमएम का एक विधायक, और ये इस तरह से ऐसे आपके विधायक जो है वो चुनकर आए हैं। और समाजवादी पार्टी के भी इसमें दो विधायक थे, एसपी के भी दो विधायक चुन के आए थे। तो सबका अपना अपना वोट शेयर है। अब आप देखिए समाजवादी पार्टी का ये दोनों मुस्लिम बहुल सीटें हैं जो जीत के आई है, शिवसेना एक मुस्लिम बहुल सीट पर जीत कर आई है, एमआईएम एक मुस्लिम बहुल सीट पर जीत कर आई है, ncp का भी अपना जनाधार है, कांग्रेस का भी अपना, सबका जनाधार है। अब ये दो जो दल है एआईएमआईएम और आपका समाजवादी पार्टी, ये दोनों दल जो है ये आपके गठबंधन से हो गए बाहर। अब ये 40 सीटों पर आपके, ये जो 40 सीटें इस पर आपका प्रभाव डालेंगे। तो ये, और पिछली बार अगर हम बात करें तो एआईएमआईएम ने 44 सीटों पर चुनाव लड़ा था, ये जो ओवैसी की पार्टी है, इस बार कह रहे कि 45 सीटों पर उम्मीदवार वो उतारेगी। आज नामांकन का आखिरी दिन है, आज शाम तक पता चल जाएगा कितने पर इन्होंने नामांकन किया। तो अगर ये 45 सीटों पर चुनाव लड़ते तो जाहिर सी बात है कि 40 मुस्लिम बहुल सीटें होगी, वोट कटेगा, मुसलमान का वोट कटेगा ना, मुसलमान कंफ्यूज होगा कि समाजवादी को दे, क्योंकि एसपी, एआईएमआईएम, महाविकास अघाड़ी और महायुति और इसके अलावा बहुजन वंचित अघाड़ी और बाकी जो दल है वो अगर सारे उम्मीदवार उठा दे तो कई कोणीय मुकाबला वहां होगा।
मतलब इन सीटों पर तो वोट बढ़ जाएंगे और इसका सीधा फायदा महायुति को मिलेगा।
बिल्कुल महायुति को मिलेगा और चुनाव जो है आप हार जाएंगे, ये तय है। ये इंडी गठबंधन की शायद समझ नहीं आ रहा है, तो इसीलिए हम कह रहे हैं, शुरुआत की भूमिका में हमने बनाया, बताया आपको कि ये गठबंधन टूट चुका है। और ये जो सीटें हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ, 40 सीटें जो मुस्लिम बहुल सीटें हैं, ये मराठवाड़ा के क्षेत्र में मुस्लिमों का ज़्यादा जो प्रभाव है वहाँ पर, आपका खानदेश एरिया जो पड़ता है वहाँ पे उसमें है, पश्चिम उत्तर कोंकण और जो पश्चिम विदर्भ जिसको कहते हैं वहाँ पर मुसलमानों की अच्छी खासी तादाद है और इसीलिए विदर्भ की जो पश्चिम विदर्भ की सीट है उस पर लड़ाई मची हुई थी। अब वहां से पश्चिम विदर्भ से भी कुछ बहुत सारा बताने के लिए इतना है कि एक घंटे का वीडियो बन जाएगा। पश्चिम विदर्भ से एक मुस्लिम कैंडिडेट है, कल दिल्ली में आकर राहुल गांधी को उन्होंने अपनी पीड़ा सुनाई है। उन्होंने कहा जी हमारा मुस्लिम बहुल क्षेत्र है और आपने हमको टिकट ही नहीं दिया। नागपुर से एक बोले कि सब आपने एक समुदाय के लोगों को टिकट दिया है। वहां पर कांग्रेस के अंदर भी ऊहापोह मचा हुआ है। मुंबई में अलग वर्षा गायकवाड़ ने अपनी बहन को टिकट दे दिया, उस पर ऊहापोह मचा हुआ है। तो कांग्रेस के अंदर भी कांग्रेस अपनों से लड़ रही है, सिर्फ इंडी गठबंधन से ही नहीं लड़ रही है। तो ये सारा सिनेरियो है नीतीश, और इसीलिए हम कह रहे हैं कि इंडी गठबंधन टूट चुका है, बिखर चुका है।
बिल्कुल बिल्कुल, तो सिलसिलेवार तरीके से 15 राज्यों के उपचुनाव और 2 राज्यों में विधानसभा चुनाव में किस तरीके से इंडी गठबंधन टूट चुका है, बिखर चुका है, हम आपको बताने की कोशिश किए। और इस विश्लेषण पर आपकी क्या राय है और इसका प्रभाव भारतीय राजनीति पर क्या पड़ेगा, कमेंट करके जरूर बताएं। बाकी खबरों के लिए आप बने रहें हमारे साथ। धन्यवाद।
VK News राष्ट्र के नाम।